हेलो फ्रेंट वाल के आप सबका हमारे चैनल होना तो आज की वीडियो बहुत जाइधे इंट्रिस्टिंग होने वाले कि इस वीडियो में जानने वाले है कि कुछ पैनी स्टॉक्स स्के बारे में जो बिलकुल भी डैप्थ-free तो चले वीडियो स्ट परास करते हैं तो चले का नाम है तो इसका नाम बदल के रख दिया गया है रतन इंडिया इंटरप्राइजेस और इसका जो नाम बदल है वो बदल है कंपनी के प्रोमोटर्स थे क्योंकि वो जो है वो इस बिजनस को बढ़ाना चाहते हैं क्योंकि वो जो है वो इन फ्रेक्चर से दूर एक अपना न और पावर बिजनेस को पटरी पर लाएंगे और इलेक्ट्रिकल वीकल में इन्होंने जो है वो रिवाल्ट कंपनी की 33% की खड़दारी की और वो यहां पर नहीं रुखेंगे वो जो है वो रिवाल्ट को 43% पर लेकर जाएंगे और यह जो है वो रिवाल्ट वो 7% का मार्केट शेयर रखती है और इटीवी वाइकल में भी इसका जो है वो 5000 का बुकिंग हो चुकी है यह जो है वो अपने प्रोड़क्शन को धिर धिरे बढ़ाएंगे ड्यू टू कोरोना यह डेप्ट फ्री कंपनी है और यह जो है वो 22% अर्न करती है लेगिन यहाँ पर पावर बिजनस का कोई भी रिस्क नहीं है कंपनी की ग्रोथ और अपर्चुनिटी को लेकर इनका माइंड पूरा क्लेयर है अगर फ्यूचर में अर्णिंग को अप्शन दाना पड़ा तो यह ज़रूर लेकर आएंगे और अगर हम इनकी व जो पूंद हो चुकी है सारव माल जो है वह ब्जूक आप यहाँ पर हम लोग को मोटिफाय कर दीजिए करहें जैसी आएगा वसी हम आपको कर दिंगे तो आप समझ सकते कि इनका पूरा माल मोग विंप पूरा पता है कि एक स्टेट इसको लेगी तो दूसरे स्टेट को भी इसका फाइदा मिलेगा तो यह जो कंपनी है वो clearly highlight कर रही है यह जो गुजराद गवर्मेंट से incentive मिल रहा है वो एक addition है क्योंकि यह central government भी दे रही है यानि कि directly कंपनी को double फाइदा और जैसे जैसे गुजराद electric के model को देखते हुए दूसरे स्टेट के लोग follow करेंगे तो यह जो है वो बिल्कुल boom की तरह उडने वाले और अगर आप भी electric vehicle के आने वाले boom को 5-10 साल में gap नहीं करना चाहते हैं तो electrical vehicle के किसी भी stock को ignore नहीं करना है तो हर vehicle के stock पे अच्छे से नजर बनाए रखना है क्योंकि जो है वो electrical car का business जो है वो आने वाले जीवन में बहुत ही जादा growth करेंगे इस 10 सालों में इसमें बहुत ही अच्छी boom देखने को मिलेगी तो अब आपके सामने रतन इंडिया enterprises का चार्ट जैसा की लगातार upper circuit चला फिर lower circuit दिया फिर दो दिन upper circuit चला तो इसका reason यह है कि यह penny stock है तो market में यह news आने के बाद इसमें तेजी देखने को मिली है तो इस तरह की जो तेजी होती है वो directly हम लोगो को बताते है कि इसमें जो है वो operator घुश चुक है इस तरह की तेजी में हमें investment करने से तो बचना ही चाहिए जहां तक इस stock को लेकर मेरा नजरिया यह है जिस तरह से यह electrical vehicle में investment कर रहे हैं इलेक्टिकल vehicle के business पे focus कर रहे हैं और debt free है तो यह जो है रतन इंडिया इंटरप्रेज इसमें तो आप इतना ही पैसा लगाई है जिसमें आप रिस्क अपना जहल चुक है जितना आप रिस्क संभाद सके उतना ही आप इसमें पैसा लगाई है इसमें थोड़ा रिस्क भी है और तो दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में तब तक ले बाय बाय और अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना कि हमारी आने वाली नहीं helpful वीडियो की update सबसे पहले आपके पास खुलवाना है तो हमारे डिस्क्रिप्शन में दियेगे लिंक पर सजा कि आप खुलवा सकते हैं फ्री डीमेट अकाउंट आपका वहां से ओपन हो जाएगा तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में